दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में मैं सौरभ गुप्ता आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो हमारा पहला प्रश्न बना है वो देखो क्या बना है। पहला क्वेश्चन बना है कि हाल ही में एक संस्था है जिसको हम लोग आई यू सी एन के नाम से जानते हैं, इसका फुल फॉर्म भी आपको बताऊंगा। तो आई यू सी एन ने अफ्रीकी जंगली हाथी, अफ्रीकी जंगल हाथी और अफ्रीकी सवाना हाथी को क्रमशः गंभीर रूप से संकटग्रस्त और संकटग्रस्त घोषित कर दिया है। ये जो संस्था है आई यू सी एन, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा option number A, Switzerland. Switzerland में आई यू सी एन का मुख्यालय स्थित है। एग्जाम में बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं अफ्रीकी सवाना हाथी जिनको हाल ही में इंडेंजर्ड घोषित कर दिया गया है। दोस्तों यहाँ पर दो चीज़ों की बात करी है हमने, दोनों चीज़ें आपस में मिक्स ना हो जाएं इस वजह से अलग से भी इसको लिख दिया है कि जो अफ्रीकी जंगल हाथी है उसको गंभीर रूप से संकटग्रस्त है, इंग्लिश में बोलेंगे क्रिटिकली इंडेंजर्ड, ठीक है। तो अफ्रीकी जंगली हाथियों को क्रिटिकली इंडेंजर्ड और जो अफ्रीकी सवाना हाथी हैं उनको इंडेंजर्ड, जिसको हिंदी में संकटग्रस्त के नाम से जानते हैं, ये आई यू सी एन ने हाल ही में घोषित कर दिया है, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है। अब ये जो संस्था है आई यू सी एन, इसके बारे में जानते हैं। इसका फुल फॉर्म हो जाएगा International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, ये इसका पूरा फुल फॉर्म हो जाएगा। आई यू सी एन का जो मुख्यालय है वो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है और इसकी जो स्थापना है ये 5 अक्टूबर 1948, 5 अक्टूबर 1948, फिफ्थ ऑफ अक्टूबर 1948 को इसकी स्थापना करी गई थी, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों हाल ही में नेचर इंडेक्स 2020 को जारी कर दिया गया है और ये जो नेचर इंडेक्स है, नेचर इंडेक्स 2020 और 21 में विश्व में पहला स्थान कौन से संस्थान को प्राप्त हुआ है? तो नेचर इंडेक्स की रिपोर्ट के अनुसार चाइना में स्थित चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंसेस को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हाल ही में चाइनीज़ एकेडमी ऑफ साइंसेस को पहला स्थान प्राप्त हुआ है नेचर इंडेक्स 2020 और 21 में।
इसी प्रकार से एक और चीज़ यहाँ पर मन में आती है कि ये जो नेचर इंडेक्स 2020 और 21 है, इसमें किस भारतीय भारत के इंस्टीट्यूट को अगर देखा जाए तो भारतीय विश्वविद्यालयों में पहला स्थान किसे प्राप्त हुआ है? तो बेंगलुरु में स्थित, बेंगलुरु में स्थित IISc Bengaluru, I I S C I I S C Bengaluru को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। भारतीय विज्ञान संस्थान को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। दोस्तों, हाल ही में इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड घोषित किए गए हैं। तो ये जो इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड है, इसको जीतने वाले एशिया के एकमात्र रेंजर यानी कि वन रक्षक कौन है? तो एशिया से एकमात्र रेंजर है जिसको ये अवार्ड दिया गया है, जिनका नाम है महेंद्र गिरी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि जो महेंद्र गिरी हैं वो एशिया के एकमात्र ऐसे रेंजर हैं जिनको इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड से घोषित किया गया है। रेंजर का मतलब होता है ऐसा अधिकारी जो वनों की रक्षा करता है, तो वन रक्षक के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। तो इसमें आप ये भी देख सकते हो कि जो प्रकाश जावड़ेकर हैं, जो कि ministry of minister for environment forest and climate change है, उन्होंने बधाई दी है, कॉन्ग्रेचुलेशन मैसेज दिया है महेंद्र गिरी को, ठीक है, for winning international ranger award, ठीक है। तो महेंद्र गिरी का फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं जिनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जो अवार्ड है ये किसने प्रदान किया है? तो इस अवार्ड को आई you C N और डब्ल्यू सी पी ए ने मिलकर दिया है। आई you C N का मतलब international union for conservation of nature इसने, और world commission on protected areas W C P A ने मिलकर इस अवार्ड को हाल ही में प्रदान किया है। ये जो महेंद्र गिरी हैं ये राजाजी टाइगर रिजर्व के रेंज ऑफिसर हैं। आपको बताना है ये जो राजाजी टाइगर रिजर्व है ये भारत के कौन से राज्य में स्थित है? भारत के कौन से राज्य में स्थित है राजाजी टाइगर रिजर्व, जिसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। आगे चलते हैं, उससे पहले दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। अगला प्रश्न बनेगा कि शहीद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो हाल ही में ये जो शहीद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान है इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश में किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक्चुअल में इस प्राणी उद्यान को 2011 में इस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन इसमें कंस्ट्रक्शन का काम और इसको अच्छे तरीके से इस्टेब्लिश करने का काम बचा हुआ था, जिसको हाल ही में बीजेपी की जो सरकार है उसने पूरा किया है। और हाल ही में इसका एक बार फिर से उद्घाटन जो है होली के अवसर पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया है।
आपको बताना चाहूँगा कि ये जो प्राणी उद्यान है इसको गोरखपुर, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में स्थापित किया गया है और ये उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल का पहला चिड़ियाघर है। ठीक है, तो इसको हाल ही में इस्टेब्लिश किया गया है। अगला प्रश्न है कि बांग्लादेश के ढाका और पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी को आपस में जोड़ने के लिए कौन सी एक्सप्रेस ट्रेन को चलाने की घोषणा करी गई है? तो बांग्लादेश का जो ढाका है इसको कनेक्ट किया जाएगा, बांग्लादेश के ढाका को भारत के पश्चिम बंगाल में एक जगह है जिसका नाम है जलपाईगुड़ी। इन दोनों को कनेक्ट करने वाली जो रेलवे लाइन है उसकी हाल ही में घोषणा करी गई है। उस एक्सप्रेस ट्रेन को चलाने का जो घोषणा हुआ है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है मिताली एक्सप्रेस। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि मिताली एक्सप्रेस नाम से बांग्लादेश और इंडिया के बीच में ये ट्रेन चलाई जाएगी। अब ये बांग्लादेश और इंडिया के कौन से स्टेशन को जोड़ेगी ये अलग से भी पूछा जा सकता है। तो ये बांग्लादेश के स्टेशन ढाका और पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी को जोड़ेगा, ये आपको याद रखना है। ये आप देख सकते हैं इसका फ़ोटो। और अगर देखा जाए भारत और बांग्लादेश के बीच में, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में चलने वाली ये तीसरी गाड़ी है। इससे पहले हम दोनों देशों के बीच में मैत्री एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस ये दो ट्रेनें ऑलरेडी चल रही हैं। इसके बाद में ये तीसरी एक्सप्रेस ट्रेन बनेगी जिसका नाम रहेगा मिताली एक्सप्रेस। आगे चलते हैं दोस्तों, हाल ही में अगर आप न्यूज़ देख रहे होंगे या फिर सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा तो आपको ये वाला फ़ोटो ज़रूर दिखा होगा जिसमें कि एक स्वेज कनाल है। ये स्वेज कनाल है, ये चौड़ा सा, इसमें एक शिप जो है ये इस पोजीशन में डायगोनल जो है ये फंस चुका है और ये छः दिन से वहाँ पर फंसा हुआ था स्वेज नहर में। तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में खबरों में चल रही स्वेज नहर, स्वेज नहर कहाँ पर स्थित है? तो आंसर हो जाएगा कि ये जो खबरों में चल रही स्वेज नहर है ये मिस्र देश में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको बता दूं ये जो स्वेज कनाल है ये बहुत ही छोटा सा एक एरिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एरिया आपको दिख रहा होगा मेडिटेरियन सी और रेड सी दोनों को जोड़ने के बीच में ये जो नहर पड़ती है मिस्र देश में, इसको सुएज कैनाल के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर आपको बता दूं कि ये एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एशिया को यूरोप से जोड़ने का ये एरिया है। अदरवाइज़ दूसरे रास्ते से बहुत ज़्यादा टाइम और पैसा खर्च करके एशिया और यूरोप के बीच में कनेक्टिविटी बन जाती है। एशिया और यूरोप के बीच का जो व्यापार है वो इसी सुएज कैनाल के माध्यम से होता है। यहाँ रेड सी से एशिया से जो शिप्स आते हैं वो रेड सी से होते हुए, सुएज कनाल से होते हुए, मेडिटेरियन सी से होते हुए यूरोप की तरफ चले जाते हैं।
तो यहाँ पर आपको ये चीज़ याद रखनी है और ये जो शिप है इसको अभी जो लेटेस्ट जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ उस समय तक इसको निकाल दिया गया है। काफ़ी मशक्क़त के बाद में इसको यहाँ से निकाल दिया गया है और ये कार्गो जो है सीधा लेकर चल दिया है। अगला प्रश्न है कि गर्भपात अवकाश मिसकैरेज ब्रीवमेंट लीव कानून को पारित करने वाला भारत के बाद में दूसरा देश कौन सा बना है? तो मिसकैरेज यानी कि अगर किसी महिला का गर्भपात हो जाता है तो उस केस में वो पेड लीव ले सकती है, यानी कि उसका पैसा नहीं कटेगा, उसको छुट्टी मिल जाएगी। इस कानून को सबसे पहले पारित किया था भारत ने और हाल ही में न्यूजीलैंड ने भी इस कानून को पारित कर दिया है। तो न्यूजीलैंड दूसरा ऐसा देश बना है जिसने इस कानून को पारित किया है। भारत पहले से ही इस कानून को पारित कर चुका है कि गर्भपात के केस में अवकाश लेने की अनुमति ये प्रदान करता है। अगला प्रश्न बनेगा कि भारत और किस देश के बीच में पासेक्स सैन्य अभ्यास शुरू हो गया है? तो हाल ही में भारत और अमेरिका के बीच में एक सैन्य अभ्यास ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसका नाम है पासेक्स। इसकी शुरुआत हो चुकी है और ये कहाँ पर होगा? ये भारत और अमेरिका के बीच में होने वाला ये जो पासेक्स नाम से वॉरशिप नवल एक्सरसाइज है, ये जो है पश्चिम बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी में इसको आयोजित किया गया है। ये एक दो दिवसीय नौसैनिक अभ्यास है। कितने? दो दिवसीय नौसैनिक अभ्यास है, जिसमें भारत की तरफ से भारत का युद्धपोत जिसका नाम है शिवालिक और लंबी दूरी का समुद्री गश्ती विमान जिसका नाम है पी एट आई, इनको वहाँ पर तैनात किया गया है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में चर्चा में चल रहा mount Merapi mount Merapi volcano किस देश में स्थित है? तो एक वॉल्केनो है, तो ये जो वॉल्केनो है जिसका नाम है माउंट मेरापी वॉल्केनो, ये कौन से इंडोनेशिया देश में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चर्चा में क्यों चल रहा है? चर्चा में इस वजह से चल रहा है कि ये जो वॉल्केनो है ये अचानक से इरप्ट हो गया है, उठ उठा है और <clears throat> 30 किलोमीटर दूर तक इसका आवाज़ सुनाई पड़ा है और ये बहुत दिनों के बाद में ये वॉल्केनो एक बार फिर से इरप्ट हुआ है। इस वजह से इस ये इम्पोर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है। तो इंडोनेशिया देश में ये स्थित है और ये 27 मार्च को इसमें एक विस्फोट हुआ था। इंडोनेशिया देश में स्थित है माउंट मेरापी पर्वत, उसी पर ये वॉल्केनो है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। Thank you for watching this awesome video.